नमस्कार, आपके अपने चैनल Gayatri jyotish Kendra में मैं एस्ट्रोलॉजर पंडित अनिल कोठारी आप सभी लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। एक नई जानकारी के साथ प्रस्तुत हूँ आप लोगों के बीच। हमारे चैनल से काफ़ी अच्छे अच्छे लोग जुड़े हुए हैं जो कि हमारे हर video को देखते हैं और उन पे कमेंट करते हैं। ऐसे ही एक व्यक्ति हैं श्री कृष्णा दीक्षित जी। बीच में हमारा एक video आया था कि हाथ में खुजली लगने का क्या फल होता है। उस video को देखने के पश्चात उन्होंने मुझे कमेंट किया था और पूछा था कि पाँव में यदि खुजली लगे तो उसका क्या फल होता है। तो मैंने उन्हें कहा कि इस विषय पे मैं एक video लेके आऊँगा। तो आज मैं इसी विषय पे आप लोगों को जानकारी दूँगा। यह video उसी विषय पे आधारित है कि पाँव में खुजली लगने का क्या फल होता है। तो आप video को अंत तक जरूर देखिएगा और अच्छा लगे तो इसे आगे बढ़ाकर आप शेयर जरूर करिएगा। और जो लोग चैनल पे नए आए हैं वह भी अंत तक video को देखिएगा और जानकारी यदि अच्छी लगती है तो वह चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ऐसी ही जानकारी के video लगातार प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को वह प्रेस कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की जानकारी। काफ़ी अध्ययन के पश्चात यह जानकारी मैं आप लोगों के लिए लेके आया हुआ हूँ। पुरुषों के बाएँ पाँव में यदि खुजली लगती है तो वह शुभ माना जाता है और स्त्रियों के दाहिने पाँव में खुजली लगे तो वह शुभ माना जाता है। और पुरुषों के दाहिने पाँव में खुजली लगे तो वह अशुभ माना जाता है और स्त्रियों के बाएँ पाँव में खुजली लगे तो वह अशुभ माना जाता है। यहाँ पे मैं पुरुषों के फल बताऊँगा तो महिलाएँ समझ लीजिएगा कि वो ठीक उसके अपोजिट हैं। पुरुषों के बाएँ पाँव के अंगुलियों पे नीचे की तले की अंगुलियों में यदि खुजली लगे तो किसी धार्मिक यात्रा का योग उनका बनता है, किसी नए स्थान पिकनिक स्पॉट में जाने का उनका योग माना जाता है। पाँव के सेंटर में, बीच में, तले में यदि खुजली लगती है तो यह खुजली भी काफ़ी शुभ मानी जाती है। किसी मित्र के यहाँ वह जा सकते हैं, किसी अपने पारिवारिक रिश्तेदार के वहाँ यहाँ वह जा सकते हैं या किसी नए स्थान पे वह जा सकते हैं। पाँव के पीछे तले में, सबसे पीछे पे यदि खुजली लगे तो वह भी काफ़ी शुभ मानी जाती है। ऐसी खुजली हो सकता है आपको किसी नए स्थान पे जहां आप आज तक नहीं गए हो वहां तक ले जा सकती है, विदेश यात्रा आपको दे सकती है। इसके अलावा किसी जॉब में आपको प्रमोशन प्राप्त हो सकता है नए स्थान में जाने के लिए, किसी व्यापार के लिए आप नए स्थान पे जा सकते हैं या किसी घर के शुभ कार्य के लिए, कोई विवाह आदि के लिए आप किसी नए स्थान पे जा सकते हैं। पाँव के तले में सबसे पीछे पे यदि खुजली आपके लगती है। यदि पाँव की उंगलियों के ऊपरी हिस्से में खुजली लगे तो यह खुजली अति शुभ फलदायी कही गई है। जिस कार्य के लिए भी आप घर से निकलेंगे उस कार्य की सफलता में किसी भी प्रकार का कोई संदेह नहीं, सर्व सुखदायी इसे माना गया है। इसके अलावा आपको नए मित्र मिल सकते हैं, आपको धन की प्राप्ति हो सकती है, कोई बेरोजगार है तो उसे रोजगार की प्राप्ति हो सकती है। यानी कि जिस कार्य के लिए भी आप घर से बाहर निकलेंगे वह कार्य आपका बनेगा ही बनेगा।
अब बात करते हैं दाहिने पाँव की खुजली के फल की। दाहिने पाँव की उंगलियों में यदि निचले साइड नीचे पे यदि खुजली लगती है तो यह खुजली अशुभ मानी गई है। इस खुजली लगने पे आपके दुर्घटना का योग बन सकता है, कोई एक्सीडेंटल योग आपका बन सकता है। इसके अलावा हॉस्पिटल की यात्रा आपकी रह सकती है और शमशान की यात्रा आपकी रह सकती है। यदि दाहिने पाँव के नीचे बीच सेंटर पे तले पे यदि आपकी खुजली लगती है तो आपका किसी के साथ विवाद हो सकता है, झगड़ा हो सकता है, परिवार के अंदर आपका झगड़ा हो सकता है और आपको उसी समय पे वह स्थान छोड़ना पड़ सकता है। यदि पाँव के पिछले हिस्से यानी कि सबसे पीछे तले में खुजली लगती है तो आपको तुरंत ही वह स्थान छोड़ना पड़ सकता है। कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई विवाह मैटर आ सकता है, पुलिस थाने के चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। जॉब में है तो बड़े अधिकारियों के साथ आपका विवाद हो सकता है, यानी कि जॉब छूट सकती है। व्यापार में उधार फंस सकता है और भी कई प्रकार का नुकसान देखने में आ सकता है। अब बात करते हैं कि दाहिने पाँव की उंगलियों में यदि ऊपर से खुजली लग जाए तो उसका क्या फल होता है। तो यह बहुत अशुभ माना गया है। इसमें कहा गया है कि ऐसे जब वहां पर को खुजली लगती है तो जेल यात्रा भी आदमी को देखनी पड़ सकती है, परदेश गमन यानी कि अपना देश निकाला यानी कि देश छोड़ के जाना पड़ सकता है, एक मन में भय बन जाता है और मृत्यु तुल्य कष्ट भी हमें यहाँ पर को खुजली लगने से प्राप्त हो सकता है। तो यह फल था, किंतु यहाँ पर कोई एक बात ध्यान देने वाली है कि एक ही बार खुजली का यह फल नहीं होता है। जब लगातार तीन से चार दिन तक आपको उसी स्थान पे खुजली लगती है तब यह फल आपके साथ घटित होता है। तो यह था पाँव में खुजली लगने का फल। यदि आपको यह video पसंद आए तो इसको जरूर आगे बढ़ाइए, शेयर करिए और video को आप लाइक अवश्य ही करिए। तो मिलूंगा ऐसी किसी जानकारी के साथ अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।